MSP गारंटी से कम कुछ भी नहीं मन्जूर किसान मूर्चा ने खारिच के असरकार का प्रस्ताव चौथे दौर की वारता भी फेल 21 फरवरी को होगा आर या पार किसान नेताओं और सरकार के बीच MSP सहित कई मांगों पर एक बार फिर सहमती नहीं बन पाई है जिसके बाद किसान संगठनों ने 21 फरवरी से दिल्ली कूच करने का एलान किया है इसे लेकर किसान तयारियां कर रहे हैं इस बीच संभू बार्डर पर प्रशासन द्वारा बनाई गई सीमेंट की दिवारों को तोड़ने के लिए किसान एक खास हतियार लेकर आए है किसान नेता नवदीप जलबेडा पोकलेन मशीन लेकर शंभू बार्डर पर पहुँच गए है पोकलेन मशीन की मदद से प्रशासन द्वारा बॉर्डर पर लगाई गई सीमेंट की दिवारों को किसान हटाएंगे किसानों का कहना है कि सरकार की नियत में खोट है सरकार हमारी मांगों पर गंभीर नहीं है हम चाहते हैं कि सरकार 23 फसलों पर MSP यानि की नियूंदम समर्थन मूले का फार्मूला तै करे सरकार के प्रस्ताव से किसानों को कोई भी लाब नहीं होने वाला है बतादे कि किसान नेता पढ़ेर का कहना है कि हम 21 फरवरी को दिल्ली कूच करने जा रहे हैं सरकार से आगे फिलाल कोई मीटिंग नहीं होगी लेकिन हम बातचीत के लिए हमेशा तयार हैं डल्लेबाल ने कहा कि हमारी सरकार से अपील है कि या तो हमारी मांगे मानी जाएं या फिर शांती से हमें दिल्ली में बैठने की मंजूरी दी जाए हमारी सबी किसान भायों से अपील है कि वो हिंसा ना करें दरसल रविवार को किसान नेताओं और केंद्र सरकार के मंत्रियों के बीच चौथे राउंड की बातचीत हुई थी अब तक की बैठके बे नतीजा रही है हलाकि रविवार को ही चौथी बैठक में सरकार ने किसानों के सामने एक नया प्रस्ताव या यू कहें कि फॉर्मूला दिया है सरकार के इस प्रस्ताव को किसानों ने खारिच कर दिया है किसान नेताओं का कहना है कि सरकार ने जो प्रस्ताव दिया था उसका नाप तोल किया जाए तो उसमें कुछ भी नहीं है सरकार के इस प्रस्ताओं को लेकर किसान नेताओं ने सोमवार को शंभू बॉर्डर पर बैठा की थी किसानों की सबसे बड़ी मांग MSP पर कानून गारंटी की है किसानों का कहना है कि सरकार MSP पर कानून लेकर आए किसान MSP पर स्वामिनाथन आयोग की सिफारशों को लागू करने की मांग भी कर रहे है किसान संक्टरनों का दावा है कि सरकार ने उनसे MSP की गारंटी पर कानून लाने का वादा किया था लेकिन अब तक ऐसा नहीं हो सका स्वामिनाथन आयोग ने किसानों को उनकी फसल की लागत का गेड़ गुना कीमत देने की सिफारिश की थी आयोग की रिपोर्ट को आए 18 साल का वक्त गुजर गया है लेकिन MSP पर सिफारिशों को अब तक लागू नहीं किया गया है और किसानों के बार बार आंदोलन करने की एक बड़ी वज़ा यही है इसके लाबा किसान, पेंशन, कर्जमाफी, बिजली टैरिफ में बढ़ोतरी न करने, लखी पुर्खिरी हिंसा के पीडित किसानों पर दर्ज के इस वापस लेने की मांग पर भी अड़े हुए है जबकि सरकार के पक्ष में खड़े लोगों का कहना है कि यह महज एक चुनावी स्टन्ट है और यह लोगसबा चुनाव दो हजार चौबिस को देखते हुए मोधी सरकार को बदनाम करने की एक चाल है हलाकि किसानों के इस सांदोलन को लेकर के आपकी क्या राय है कॉमेंट बाक्स में जरूर बताएं इस वीडियो में फिलहाल इतना ही